हेलो एवरिवान कैसे हैं आप सभी लोग आई होप की बढ़िया होंगे आज के ब्लॉग के स्टार्टिंग करते हैं एवनिंग के टाइम से तो अभी जी साम का टाइम है आपको मेरी विंडो से दिखाई दे रहा होगा कि अंदेरा हो चुक है संडे का दिन था हम थोड़ा बहुत घूम लेते हैं और होता है कि वीकली में कभी तो थोड़ा बहुत रेस्ट करने के लिए बाहर जाना चाहिए तो वही सोच कि हम आज आउटिंग में गए तो हम मॉर्निंग में या लगबग बार बज़े चले गए यहां से देन उसके मैंने हमारे बनाई थी ग्रिंटी क्यों काफी ज़्यादा थकान लग चुकी थी इवन हम ना तीन जगा गूम निकले गए एक दिन में तो थोड़ा बहुत पर प्रॉब्लम्स तो होती है थोड़ी बहुत थकान भी होई जाती है लेकिन वही था कि घर आगे बहुत को सुच वही है ना कि हमें सब को सोचना पड़ता है क्योंकि मौर्णिंग में यह सब काम करूं तो बहुत लेक्ट हो जाएगा बचों के लिए स्पेसली स्कूल के लिए तो यहां पर देखी मैंने ग्रिंटी रैडी कर ली है और वही ग्रिंटी जो लिप्टन की मैं पीती हूँ इस जो एक्सटा होता है ब्लैक कोला वो सब निकाल गे फैक देती हूं गोवी को जो एक्तम साफ गोवी होगी उसी को कट कर लेती हूं तो ग्रिंटी यहां पर रैडी हो चुकी थी और से वेट करते ग्रिंटी का तो फी वो तो बोलते कि मिल्क वाली चाई पिते हैं बट मैंने जा रहा है तो यहां पर देखिए हम लोग रिंटी पिरे थे आधी अपना टूशन का वर्क कर रहा था क्यूंकि उसने ना मॉर्निंग में जब टूशन से जाए तो उसके तुरंत बाद हम यहां से निकल चुके थे बाहर पर तो अभी अथर्व ने मॉर्निंग में ही कर लि करने के लिए अपने रूम पे और मैं त्यारी करने लगी हूं सुबह की तो नॉर्मली घर तो आज बहुत क्लिन था क्यूंकि हम ना जैसे घर से निकले उसके बाद से तो हम अभी घर पहुंच हुए तो रूम काफी जाता साफ सुत्रे लग थे बट यह था कि हां मुझे क्या करूंगी और किसकी सब्जी बनाऊंगी तो यह सब था दिमाग में तो मैंने बोला कि अभी में रुकती नहीं हूं अगर मैंने एक बार आलस कर लेना तो भी बॉड़ी में आही जाता है और दूसरी बात यह भी है कि नाइट को अगर हम यह सारे काम करके रख दे तो हम उनी हृण दिसमय डेख बैर मोर्णी में काम मतलब इतनी हमल धपरता पर नहीं मसती है काम बहुत आसली और बहुत जल्दी हो जाता है तो सबसे पहली काम कज्किशा कैट सब्जी को करने कर दो मैं और कैबेश की सब्सब्ργण से कुट करें जो beauहाँ अच्छी बारी कट सी पार नहीं हो पाते हैं अगर आप ग्लाज से कट करेंगे बहुत अच्छी से कट हो जाएगा सबसे पहले ना मैंने धालड़ी में पर देख यादा हुगती तो इस वेसे मुझे अपने बड़ी आली कड़ाही लेका पाड़ी मैं ऐसमे इसमे ऐसे से कट कर देता सबजी खराब नहीं होती है यह दो तक ही आप सब्सक्राइब कर दो तक ही अच्छी नहीं है हमारी सब्सक्राइब कुछ बहुत जो था कैवेज के पीसिस गिरे हुए थे मैं उसको उठा लोंगी अगर मैं उसको नहीं तो अथर यहां से वहां चेकर मारने में लगा रहता है उस बज़े से मने लगता है तो नायट के काम है यह सायथ हर लेडिस करती हों ङो हर कोई मतलब मुझे देख के सोच भी रहाती है यह कक्या सी जाएज के करते हैं तो जब ग्रीन टी पी लिए तो उसके बाद थकावट एक फुड़ी सी गुम हो जाती है और दूसरी बात यह माइंड में अगर हमारे यह है कि हमें करना है तो हम कर लेते हैं और माइंड में यह होता कि नहीं अभी तो टाइम बहुत है कल सुबह कर लूगी है सुबह 9 बजे क तो क्या पता मैं नहीं करती मैं खुद बैड में रेस्ट कर लेती बट मुझे यह था कि नहीं कल मॉर्निंग सारे 6 बजे कारी आ जाएगी और उस टाइम पर आदे चला जाएगा तो कीजिन के सारे काम निपट चुके थे डिनर हमने नहीं बनाना था क्योंकि हमने जो हमारा कुछ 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 कप्ड़े ते जो सूके नहीं थे अच्छे से और वह बाहर पे मैं छोड़के गई थी हवा लगने के लिए क्योंकि आज कि यहां का वैदर है काप भी ज्यादा रेनी सीजन है और उस वज़े से बारिस इतनी हो रही है कि कप्ड़े अच्छे से सूकी नह कि अच्छे से ना सूके हो वैसे लगता कि जब तक सूरज की क्रेश ना पढ़े कप्ड़ों में तो कप्ड़े अग्दम गरम-गरम से ना हो तो अच्छे नहीं लगते तो यहां पर देखें दोनों बच्छों के कप्ड़े थे जो मुझे प्रस कर रहा था इस पेशली सबसे पहले ना हम आज गए थे पाताल पाने जो मौ में है तैन उसके बाद हम गए चोरल डैम एंड थार्ड जेगर हम गए थे जहां पर प्रशुराम जी का जनम हुआ था उस वाले मंदिर में एंड वो मंदिर में सबसे मतलब अच्छा लगा इस पेसली कर ना वहां जाके दन उसके बाद हम वहां से आ चुके थे बट सोचा है कि एक बार पका और जाएंगे क्योंकि ना मतलब पिक्निक स्पोर्ट के लिए बहुत अच्छी जगह है और बस सबसे बड़ी प्रब्लम ही थी कि ट्रैफिक बहुत ज्यादा था इस पेसली आज वीकेंड होता है संडे होता है तो ट्रैफिक हर जगह पर होता और और स्पेसली क्या होता है कि जो मतलब हम तो पहाड से बिलॉंग करते हैं बड़ जो लोग बाहर रहते हैं उनको पहाड देखना काफी ज़्यादा पसंद होता है पहाड का व्यू देखना बहुत पसंद होता है तो इस वज़े से अच्छे से रख लेती हुआ ताकि क्या होता है कि सुबर मौर्णिंग में दोनों को कोई प्राब्लम ना हो और वही बात है अंडर कार्मेंट की भी क्योंकि अथर गुद्ध के दोनों को दोनों मेन उन्हीं की जो ड्रस उसके बख़ते हैं कि मौर्निंग में वह जब लिने त इनका जो साइज है उसमें थोड़ा सा डिफरेंट इसवाइज साइज में बहुत प्रावलम हो तो मिझे पहले से अलग रखने पड़ते हैं वरना बीच में क्या हुआ था एक दिन की आधी का एक सॉक्स ना अथरू ने पहना और अथरू का एक सॉस आधी ने पहन लिए हमारे कपने में रख लूँगी तो सोचिए हम वहां से आए और नॉन स्टॉप उसका इतना काम हो चुका था ना मैं आपको बता नहीं सकती और इनी कामों के विच्पे कुछ कुछ कामे याद आते जाए तो मैंने बोला फटाफट से मैं वह काम भी कर लेती हैं और आपके स दाल को मिक्स ना करना पड़े कि इससे कहोता कि बाद में टाइम भी बच जाता है और बहुत आसाने से हमारा काम भी हो जाता तो यहां पर जितने मेरे यूज के हैं उसको मैं रख लूँगी और जो यूज की नहीं है मैं उसको दुबारा इसी कबर्ड में रख लूँगी तो यहां पर आप देख सकते हैं कि अब मैं जाती हूं और लेकर आती हूं एक ठाली तो हर जैसे कोई भी डाल हो सबसे पहले मैंने ना जो लोबिया है लोबिया की डाल के जो दाने हैं कुछ वो रख लिये थे फिर उसके बाद थोड़ा साब भी कर लिया ताकि उस टाइम ना मुझे कोई प्राब्लम ना हो दैन उसके बाद मैंने थोड़ा सा मूं की डाल थोड़ा सी अहर की डाल थोड़ा सा गहत के डाल ये सब इसमें एट कर लिया और अच्छे से मिक्स करने के बाद उसको एक कंटेनर में रख लिया तो इससे क्या अगा नेक्स टाइम पर करें अरफ हो जाता है हुझता है काफी साइध कष हो बहुत सारा सभाता है क्योंगी कभी कई भी कियों इससे करें दो दो और हमारा काम नहीं होता है यहां पर देखे मैंने सारे कंटेनर को अच्छे से रख लिया है और इसके बाद मुझे काम और करना था मुझे स्रुडर जी के लेना हरे मूं भीगोने थे क्योंकि आज कल जैसे कि मैंने आपको बताया ही है कि वह हमीजा मॉर्णिंग के टाइम पे खाते तो उसके लिए सबस में बहुत जदा फाइबर ओड़ता है जो हमारी बॉड़ी के लिए बहुत जदा इंपोर्टेंट होता है तो यह सब काम करते हैं और मिलते हैं आपको अभी थोड़े देर में हाई तो कैसे हैं आप सभी लोग आई होप की बढ़िया होंगे तो जी अभी बज़ रहा है साम हम लोग गए थे बार बज़े दन के और हम आये साथ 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 बज़े साम के तो उसके बाद से नॉन स्टॉप काम रहा कभी कुछ कभी कुछ जो मैंने आपको इसाथ किया और यही था अगर मैं वहां से आकर थोड़ा रेस्ट कर लेती तो फिर एकदम मेरी बॉड़ी में ज़दा आलसा आता और जब आलसा आता तो खुछ भी करने का मन बिल्कुल नहीं करता तो मैंने सब्सक्राइब कर लेती हूं और आपके साथ शेयर भी कर लेती कि रात को यह सारे काम कर लो तो मौर्णिंग के लिए बहुत आसान हो जाता है इस पेसली क्या होता है कि बहुत आसान से हमारा सारा काम हो जाता है तो अभी टाइम सारे नौस बच चुका है बच्चे नहीं सोए और मौर्णिंग में उठना भी है तो मुझे ना अभी इनको सुलाना है और थोड़ा सा एक काम और बचा हुआ है मेरा वह है आदी की एक ड्राइंग बनानी है तो मै होप कि आपको पसंद आया होगा अगर पसंद आया है तो प्रिज लाइक शेयर और कमेंट जरूर कर दीजेगा मिलते हैं आपको नेक्स डे नेक्स वीडियो को साथ ओके बाई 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 टेक केर